हेलो दोस्तों BDKDian फील इंडियन, जैसा कि हमने आपसे वादा किया था कि आपको अच्छी से अच्छी वीडियोस मिलती रहेंगी इंग्लिश की, और एक और नई वीडियो, बहुत ही मजा दिलाने वाली वीडियो The True Beauty का सेंट्रल आइडिया लेकर हम आपके लिए हाजिर हैं। तो जुड़ जाइए हमारे इस चैनल से, बन जाइए DKDian और फील कीजिए कुछ इंडियन जैसा। आइए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। भैया इस वीडियो की शुरुआत करने से पहले आपको बता दें, ये वीडियो कुछ ऐसी होने वाली है जो हर आदमी जिंदगी में सुनना चाहता है। जैसे आपने गाने सुने होंगे, किसी के गाल अच्छे हैं, किसी के बाल अच्छे हैं, ठीक है, ये काली काली आंखें, ये गोरे गोरे गाल, ये तीखी तीखी नजरें, ये हिरनी जैसी चाल, तो कुल मिला के आदमी दीवाना हो जाता है गालों के ऊपर, बालों के ऊपर, लेकिन कभी इन सबसे सहमत नहीं है। तो नहीं सहमत है तो फिर क्या है, आइए देखते हैं। कवि कहता है physical beauty is not permanent. ये जो बढ़िया सी शक्ल आपको दिख रही आज है, कल नहीं होगी, 20 साल बाद यहां झुर्रियां होंगी, यहां झुर्रियां होंगी, तो फिजिकल ब्यूटी परमानेंट नहीं है। लेकिन ये ब्यूटी जो आपको दिख रही है, जो ब्यूटी आपके लिए मेहनत करके वीडियो बना रही है, वो परमानेंट रहेगी और आज से 10 साल बाद भी हम आपके लिए हाजिर रहेंगे, आपके अच्छे कामों के लिए आपके साथ रहेंगे। तो कुल मिला के कवि भी यही कहना चाहता है कि physical beauty is not permanent, it decays with the passage of time. समय के गुजरते गुजरते ये भी गुजर जाती है। आज सुंदरता है, आज 2-4 दिन ब्यूटी पार्लर जाइए, बाद में सब मामला बिगड़ जाएगा, ठीक है। टाइम को बिल्कुल भी ना खराब करते हुए जल्दी से लिखवाते हैं। देखिए the poem The True Beauty, यानी जो The True Beauty पोएम है, is one of the most popular, is माने है वन ऑफ द मतलब इनमें से एक, मोस्ट पॉपुलर बहुत ही प्रसिद्ध लिरिक्स ऑफ थॉमस कैरियो, यानी थॉमस कैरियो जी का ये लिरिक्स है, बहुत ज्यादा पॉपुलर है। और पॉपुलर क्यों है वो आप समझ ही रहे होंगे, जहां पर गालों बालों की बात होगी वो चीज पॉपुलर तो हो ही जाएगी। खैर, इन दिस पोएम, इस कविता में द पोएट सेस, कवि कहता है दैट द ब्यूटीफुल लिप्स, यानी जो सुंदर सुंदर होंठ हैं, चीक्स यानी गाल हैं, and eyes make a woman more beautiful, ये सब चीजें एक औरत को सुंदर बनाती हैं, ऐसा सब लोग सोचते हैं। लेकिन but these things are transitory, ये सारी चीजें परमानेंट नहीं है, ट्रांजिटरी मतलब गुजर जाती हैं। ये सारी चीजें कुछ समय के लिए हैं, आदमी सुंदर दिख सकता है, जैसे लोग अगर शादी भी करने जाते हैं तो ये सारी चीजें ढूंढते हैं। सोच के देखिए, आप शादी करने गए, सारी चीजें बहुत सुंदर हैं, लेकिन अंदर से उसका दिल बहुत खराब है, क्या होगा? 2-4 महीने के बाद लड़ाई हो जाएगी और आपकी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। तो कवि यही समझाने की कोशिश कर रहा है कि भले ही आदमी काला होना चाहिए लेकिन दिलवाला होना चाहिए। गाना सुना होगा, हम काले हैं तो क्या हुआ, दिल वाले हैं। तो इधर देखिए, दिल तो सबके पास होता है लेकिन सब दिल वाले नहीं होते, तो आदमी को दिल वाला होना चाहिए। खैर, but these things are transitory, they decay with the passing of time. समय गुजरने के साथ साथ ये गुजरती चली जाती है, खत्म हो जाती है, डिके हो जाती है, नष्ट हो जाती है।
ऑन the other hand, दूसरी तरफ love based on good qualities, जो प्यार होता है जो अच्छे गुणों पर, of character and mutual affection, एक दूसरे के प्रति सहानुभूति, एक दूसरे के प्रति आकर्षण, इस तरीके का जो लव होता है अच्छी अच्छी क्वालिटीज पर बेस्ड होता है। Is permanent, वो क्या होता है? परमानेंट होता है। In short the poet says, short में भैया कवि क्या कहता है कि that beauty of character is true beauty, यानी the beauty of character is true beauty. In short यानी बहुत संक्षिप्त में या इन ब्रीफ, ज्यादा अच्छा वर्ड है इन ब्रीफ, संक्षिप्त में कवि क्या कहता है, the poet says that beauty of character is true beauty, यानी आदमी का अगर गुण अच्छा है, करेक्टर अच्छे हैं, किस्मत अच्छी है तो सब अच्छा है, लेकिन अगर आदमी की केवल शकल अच्छी है, दिल अच्छा नहीं है, करेक्टर अच्छा नहीं, तो वो किसी काम का नहीं है। ठीक है, so we can say that, अतः हम ये कह सकते हैं physical beauty is not permanent and it decays with the passage of time. On the other hand true beauty is permanent, it produces gentle thoughts, stable mind and calm desires. यानी फिजिकल ब्यूटी परमानेंट नहीं है, समय के साथ साथ ये डिके हो जाती है। On the other hand true beauty is permanent, it produces gentle thoughts, ये हमारे अंदर उत्पन्न करती है जेंटल थॉट्स, बिल्कुल सादा जीवन, उच्च विचार टाइप नहीं तो उच्च विचार, स्टेबल माइंड हमारे दिमाग को स्थिर रखती है, एंड काम डिजायर, शांत इच्छाएं, इच्छा अच्छी खासी इच्छा, ऐसी इच्छाएं नहीं कि हम घूमने जाएंगे, पिक्चर देखेंगे, उलझुल इच्छाएं, तो इच्छाओं को शांत रखती है, वो होती है हमारी ट्रू ब्यूटी जो हमारे गुणों को डेवलप करती है। ठीक है, उम्मीद करते हैं ये पोएम आपको अच्छी लगी होगी, ये गाल बाल आपको अच्छे लगे होंगे। फिलहाल मिलेंगे फिर एक नए वीडियो में, बन जाइए DKDian, फील कीजिए गुड इंडियन। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।